तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? You are welcome to my channel Ready Study Board, जिसमें हम करने वाले हैं Boards की तैयारी ईजीएस्ट वे में। तो गाइस आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं exercise 10.2 of chapter circles, question number 11, 12 and 13। तो गाइस ये इस एक्सरसाइज के लास्ट थ्री क्वेश्चंस हैं एंड ये जो एक्सरसाइज है वो इस चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है। तो ये तीनों क्वेश्चंस इस चैप्टर के लास्ट थ्री क्वेश्चंस हैं। तो इस वीडियो में हम Chapter 10 यानी कि Circles पूरा कंप्लीट कर देंगे। So without wasting any time let's start. तो गाइस सबसे पहले हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर 11 की फिगर मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर ली है। क्वेश्चन नंबर 11 को आप अपनी स्क्रीन के नीचे देख सकते हैं, इसको आप वीडियो पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। तो गाइस इस क्वेश्चन में आपको प्रूव करना है a parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. तो गाइस मैंने यहाँ पे ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर दिया है, जैसे कि आपका क्वेश्चन में बोला गया था, जो कि एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है और जो ए बी है वो मीट कर रहा है सर्कल पे पॉइंट पी पे एंड ऐसे ही बी सी क्यू पे एंड सी डी आर पे एंड ए डी एस पे। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं कि पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। पैरेललोग्राम की एक प्रॉपर्टी होती है कि उसकी अपोजिट साइड होती है इक्वल। तो यहाँ पे ए बी इक्वल आ जाएगा डी सी के एंड बी सी इक्वल आ जाएगा ए डी के, क्योंकि पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड इक्वल होती हैं। तो गाइज यहाँ आ जाएगा A B is equal to C D and A D is equal to B C, और इन दोनों का रीजन क्या आ जाएगा, opposite side of a parallelogram are equal. तो गाइज ये दोनों तो हमने पता कर लिए हैं। और यहाँ पे आप देखिए जो point A B C D है, ये जो एक्सटर्नल में पॉइंट है सर्कल के, उनसे क्या है A P and A S, ये ए पॉइंट से क्या है टेंजेंट ड्रोन है, दो टेंजेंट ड्रोन है। एंड हमने थ्योरम 10.2 में देखा था कि हम किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं सर्कल पे तो उन दोनों की लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है। एंड इसी तरह से पॉइंट बी से B P and B Q, ये दोनों टेंजेंट ड्रोन है, इनकी भी लेंथ इक्वल होगी। And C Q and C R इन दोनों की भी इक्वल होगी, D R and D S इन दोनों की भी इक्वल होगी। तो इन चारों के चारों को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो गाइज ये चारों मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, D R is equal to D S, C R is equal to C Q, B P is equal to B Q and A P is equal to A S. And इन चारों का रीजन क्या आ जाएगा, थ्योरम 10.2। थ्योरम 10.2 आप अपनी स्क्रीन के नीचे देख सकते हैं। The length of the tangent drawn from an external point to a circle are equal. And guys हमें ये जो चारों इक्वेशन मिली है, अगर हम इन सबको ऐड कर दें तो क्या आ जाएगा, D R plus C R plus B P plus A P is equal to D S plus C Q plus B Q plus A S. तो गाइज यहाँ पे हमने इन चारों इक्वेशन को ऐड कर दिया और ऐड करने पे आ गया है D R plus C R plus B P plus A P is equal to D S plus C Q plus B Q plus A S. तो गाइज यहाँ पर मैंने D R plus C R को एक साथ लिख दिया है and B P plus A P को एक साथ लिख दिया है एंड राइट साइड में D S plus A S को एक साथ लिख दिया है and C Q plus B Q को एक साथ लिख दिया है। और यहाँ पे मैंने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे D R plus C R क्या बन जाता है, D R plus C R बन जाता है डी सी, एंड यहाँ पर B P plus A P क्या बन जाता है, यहाँ पे B P plus A P ये बन जाता है ए बी।
एंड जो D S plus A S है ये क्या बन जाता है यहाँ पे D S plus A S, ये बन जाता है A D. And C Q plus B Q क्या बन जाता है बी सी, यहाँ पे C Q plus B Q. D C plus A B is equal to A D plus B C, इसका बन जाता है डी सी, इसका ए बी एंड इसका ए डी एंड इसका क्या बन जाता है बी सी। तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई है। और इसी के ऊपर अगर आप देखें तो यहाँ पे मैंने ए बी को इक्वल प्रूव किया था सी डी से एंड ए डी को इक्वल प्रूव किया था बी सी के। तो गाइज यहाँ पे जो डी सी है उसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ ए बी से एंड यहाँ पे जो ए डी है उसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ बी सी से। तो डी सी की जगह मैंने लिख दिया है ए बी एंड ए डी की जगह लिख दिया है मैंने बी सी। तो यहाँ आ गया है A B plus A B is equal to B C plus B C. तो ए बी प्लस ए बी आ जाएगा two A B and B C plus B C आ जाएगा टू बी सी और यहाँ से टू हो जाएगा कैंसिल, तो यहाँ पे आ जाएगा A B is equal to B C. तो गाइज अगर हमने ए बी इक्वल प्रूव कर दिया है बी सी के तो हमें ए बी सी डी ये क्या दिया गया था, एक पैरेललोग्राम दिया गया था। एंड यहाँ पे जो A B and B C है ये दोनों क्या है, पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड है। और हम जब भी पैरेललोग्राम की एडजेसेंट साइड इक्वल प्रूव कर देते हैं तो वो पैरेललोग्राम क्या बन जाता है, रोम्बस बन जाता है। अब parallelogram with adjacent side equal is a rhombus. तो गाइस इसी से हमने प्रूव कर दिया है A B C D is a rhombus. And इसका रीजन क्या आ जाएगा, a parallelogram with adjacent side equal is a rhombus. तो गाइस ये क्वेश्चन काफी ज्यादा ईजी तरीके से हमने प्रूव कर दिया है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में जरूर पूछ लेना, मैं आपके सारे कमेंट का आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। So guys let's move on question number 12। तो गाइस ये क्वेश्चन नंबर 12 की फिगर जिसमें ए बी सी एक ट्रायंगल है जो कि एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है। एंड यहाँ पे जो ट्रायंगल है वो ए बी मीट कर रहा है यहाँ पे ई पे, बी सी डी पे एंड ए सी एफ पे। और यहाँ पे जो आपको सिर्फ बुक में सिर्फ एक ही पॉइंट पे मीट करता हुआ दिया गया है जो कि है डी। यहाँ पे मैंने इस पॉइंट को मान लिया है ई एंड इसको मान लिया है एफ। तो गाइज अगर हम ओ डी को ज्वाइन कर दें तो यहाँ पे जो डी पॉइंट है वो सी बी को दो टुकड़ों में डिवाइड करता है। इधर का आ जाएगा 6 सेंटीमीटर एंड राइट साइड में है 8 सेंटीमीटर। और हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, यहाँ पे हमें फाइंड करना है ए सी एंड ए बी की लेंथ। तो गाइज ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है। तो गाइज अगर आप देखिए यहाँ पे जो सी पॉइंट है उससे क्या है, दो टेंजेंट ड्रोन है यहाँ पे C D and C F. और जो किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से हम सर्कल पे जो दो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं उनकी लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है। ये हमें कैसे पता लगता है, थ्योरम 10.2 से। तो यहाँ पे ये जो 6 सेंटीमीटर है सी डी, तो सी एफ भी क्या होगा 6 सेंटीमीटर। एंड ऐसे ही बी डी, तो यहाँ पे बी ई क्या बन जाएगा यहाँ पे 8 सेंटीमीटर, क्योंकि बी डी क्या है 8 सेंटीमीटर। और यहाँ पे ए एफ इक्वल आ जाएगा ए ई के। और यहाँ पे ए एफ एंड ए ई की हमें लेंथ जैसे ही पता लगती है तो यहाँ पे हम ए सी एंड ए बी की लेंथ निकाल सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैंने सी एफ की लेंथ लिख दी है 6 सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ पे जो सी डी की लेंथ है वो भी क्या है 6 सेंटीमीटर। और यहाँ पे जो बी डी की लेंथ है 8 सेंटीमीटर क्वेश्चन में दी गई है एंड यहाँ पे बी ई की लेंथ मैंने लिख दी है 8 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे जो ए ई है उसको मैंने मान लिया है एक्स, तो यहाँ पे ए एफ भी क्या बन जाएगा एक्स, क्योंकि यहाँ पे A E is equal to A F है। और ये दोनों कैसे इक्वल है, यहाँ पे C F is equal to C D और यहाँ पे जो B D is equal to B E है और यहाँ पे A F is equal to A E है।
इन तीनों का रीज़न क्या आ जाएगा, थ्योरम 10.2। थ्योरम 10.2 आप अपनी स्क्रीन पे नीचे देख सकते हैं, आप वीडियो पॉज करके भी इसको पढ़ सकते हैं। तो गाइज अगर हमने यहाँ से x की वैल्यू फाइंड कर ली तो हमारा बस क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे अगर हमें x की वैल्यू पता लग गई तो यहाँ पे x plus eight centimetre क्या बन जाएगा A B, and x plus six centimetre क्या बन जाएगा ए सी। तो इसी से हम x पता लगाने से ही पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे ए बी की लेंथ क्या आ जाएगी x plus eight, तो यहाँ पे मैंने ए ई की लेंथ क्या ली है x, तो ए बी की क्या आ जाएगी x plus eight centimetre, and यहाँ पे जो ए सी की लेंथ है वो क्या आ जाएगी x plus six. कैसे आ जाएगी, ए एफ लिया है मैंने x एंड यहाँ पे जो एफ सी है इसकी लेंथ क्या है सिक्स सेंटीमीटर, तो यहाँ पे ए सी की लेंथ आ जाएगी एक्स प्लस सिक्स। एंड यहाँ पे जो सी बी है, ये जो सी बी है उसकी हमें पहले से ही पता है क्वेश्चन में दे रखी है, जो कि है six centimetre and eight centimetre, तो सिक्स प्लस एट आ जाएगी सी बी की लेंथ जो कि आ जाएगी फोर्टीन सेंटीमीटर। तो गाइस सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें ए बी सी इस पूरे के पूरे ट्रायंगल, जो आप बड़ा ट्रायंगल देख सकते हैं यहाँ पे जो ए बी सी है इसका हमें एरिया निकालना है। और इसका हम एरिया कैसे निकाल सकते हैं, जो सेमी पेरीमीटर वाला तरीका है, यहाँ पे इससे हम इसका सेमी पेरीमीटर निकालेंगे और सेमी पेरीमीटर निकालने से हम इसका एरिया भी पता लगा सकते हैं। तो इससे हमें पता लग गया ए बी की लेंथ, ए सी की लेंथ एंड सी बी की लेंथ। और अगर हम इन तीनों को ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा इस ट्रायंगल का पेरीमीटर। और यहाँ पे अगर इसको हम डिवाइड कर देंगे टू से तो वो ये क्या बन जाएगा सेमी पेरीमीटर। तो यहाँ पे एक्स प्लस एट जो पहला ए बी था एंड एक्स प्लस सिक्स जो कि ए सी था एंड जो फोर्टीन सेंटीमीटर ये जो सी बी था, इन तीनों को मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो ये क्या बन जाएगा यहाँ पे इसका पेरीमीटर। तो ये अगर पेरीमीटर के इक्वल है तो ये किसके इक्वल है, मतलब टू इंटू सेमी पेरीमीटर। यहाँ पे एस क्या है सेमी पेरीमीटर। तो अगर हम इन सबको ऐड कर देते हैं तो यहाँ पे आ जाता है two x plus twenty eight जो कि इक्वल आ जाता है टू इंटू सेमी पेरीमीटर जो कि यहाँ पे हमने लिखा था। तो यहाँ से हम सेमी पेरीमीटर की वैल्यू बड़ी आराम से निकाल सकते हैं जो कि आ गई है two x plus twenty eight divided by two यानी कि एक्स प्लस फोर्टीन सेंटीमीटर। तो गाइज अगर हमने ट्राइंगल ए बी सी की सेमी पेरीमीटर की वैल्यू निकाल ली है जो कि आ गई है एक्स प्लस फोर्टीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम ए बी सी का एरिया भी बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। तो गाइज यहाँ से ट्रायंगल ए बी सी का एरिया क्या आ जाएगा, area of triangle A B C is equal to root semi perimeter into semi perimeter minus A into semi perimeter minus B into semi perimeter minus C. तो यहाँ पे जो ए बी सी है ये क्या है, इस ट्रायंगल की रिस्पेक्टिव साइड्स हैं। यहाँ पे जो ए बी है इसको हम मान सकते हैं ए एंड यहाँ पे जो बी सी है इसको हम मान सकते हैं बी एंड यहाँ पे जो ए सी है उसको हम मान सकते हैं सी। तो यहाँ पे जो ए बी सी है ये तीनों क्या है, इस ट्रायंगल की तीनों की तीनों साइड है। तो गाइज यहाँ पे सेमी पेरीमीटर की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली थी एक्स प्लस फोर्टीन, तो इसकी जगह हम लिख देंगे एक्स प्लस फोर्टीन, यहाँ पे भी हम लिख देंगे एक्स प्लस फोर्टीन, यहाँ पर भी एक्स प्लस फोर्टीन एंड यहाँ पर भी एक्स प्लस फोर्टीन। और यहाँ पे जो माइनस करनी थी साइड ए बी सी, तो यहाँ पे हमने फर्स्ट में माइनस किया फोर्टीन, फोर्टीन क्या थी यहाँ पे सी बी, तो हमने ए मान लिया है सी बी साइड को, तो ये आ गया माइनस फोर्टीन। एंड अगली में हमने लिया है माइनस सिक्स माइनस एक्स, जो कि था x plus six A C. तो यहाँ पे हमने कौन सी साइड माइनस करी है, ए सी साइड। तो और यहाँ पे आ गया है माइनस एट माइनस एक्स, ये क्या थी, ए बी साइड, तो यहाँ पे थी एक्स प्लस एट, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस करेंगे तो माइनस एट माइनस एक्स। तो गाइज अगर हम इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगा root x plus fourteen into x into eight into six, क्योंकि ये तो आ जाएगा as it is x plus fourteen जो कि यहाँ पे आ गया है, एंड यहाँ पे x plus fourteen minus fourteen, यहाँ पे फोर्टीन माइनस फोर्टीन आ जाएगा जीरो, तो यहाँ पे क्या बच जाएगा एक्स। एंड ऐसे ही यहाँ पे fourteen minus six and x से एक्स कैंसिल हो जाएगा और फोर्टीन माइनस सिक्स होता है एट, तो यहाँ पे आ गया है एट। और यहाँ पे x plus fourteen minus eight minus x, तो यहाँ पे भी x cancel हो जाएगा एंड यहाँ पे फोर्टीन माइनस एट, तो ये आ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर। तो गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया था ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, तो हम इसको पूरे को रब कर देंगे और यहाँ पे जो ट्रायंगल एबीसी का हमें एरिया मिला है इसको हम यहाँ पे साइड में लिख लेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैंने लिख दिया है एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी और बाकी सारी चीज़ों को मैंने कर दिया है रब, और यहाँ पे जो हमने ए बी की एंड ए सी की एंड सी बी की वैल्यू निकाली थी वो भी मैंने रब नहीं करी है। यहाँ पे जो हमने एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी निकाला है, जो पूरा एबीसी ट्राइंगल है, ये हमने इसका एरिया निकाल दिया है ये। और आप देख सकते हैं ए बी सी जो ट्रायंगल है वो तीन ट्रायंगल, तीन छोटे ट्रायंगल से मिलके बना है। जो तीन ट्रायंगल है ए ओ बी ये वाला ट्रायंगल एंड बी ओ सी ये वाला ट्रायंगल एंड जो ए ओ सी है ये वाला ट्रायंगल, ये तीनों ट्रायंगल मिला के क्या बन रहे हैं, ट्रायंगल ए बी सी। तो इसका मतलब अगर हम इस ट्रायंगल एंड इस ट्रायंगल एंड इस ट्रायंगल का एरिया अगर ऐड कर दें तो ये क्या आ जाएगा, बड़े वाले ट्रायंगल यानी ए बी सी का एरिया के बराबर। तो यहाँ पे हम एरिया निकाल लेंगे ए ओ बी का एंड यहाँ पे सी ओ बी का एंड ए ओ सी का। तो गाइज इसका एरिया हमें सेमी पेरीमीटर वाले तरीके से निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो ओ डी है वो परपेंडिकुलर है सी बी के इस ट्रायंगल ओ सी बी में, ऐसे ही ओ एफ परपेंडिकुलर है ए सी के एंड ऐसे ही ओ ई परपेंडिकुलर है ए बी के। और ये परपेंडिकुलर कैसे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें ए एफ ये क्या है, इस सर्कल पे एक टेंजेंट है और टेंजेंट हमेशा जो रेडियस होता है उसके परपेंडिकुलर होता है, कहाँ से, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से। तो ये क्या है, एफ यहाँ पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, तो यहाँ पे ए एफ ओ ये क्या बन जाएगा, राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री। ऐसे ये तीनों के तीनों एंगल क्या बन जाएंगे, 90 डिग्री। तो गाइज यहाँ पे मैंने लिख दिया है एरिया ऑफ ट्रायंगल AOB, ये जो ट्रायंगल ए ओ बी है इसका एरिया हम निकाल रहे हैं, तो इसका एरिया आ जाएगा one by two into base into height. यहाँ पे हाइट जो है वो क्या है, सर्कल का रेडियस है, ये जो ओ ई है ये क्या है, सर्कल का रेडियस है, और सर्कल का रेडियस आपको क्वेश्चन में दिया गया है जो कि है 4 सेंटीमीटर, तो इसकी हाइट क्या हो जाएगी, 4 सेंटीमीटर। ऐसे ही इस ट्रायंगल की भी हाइट हो जाएगी 4 सेंटीमीटर, इसकी भी हो जाएगी 4 सेंटीमीटर। तो गाइस यहाँ पे 4 कैंसिल आउट हो जाएगा 2 से, तो यहाँ पे बच जाएगा 2 और x plus eight को जब हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू एक्स प्लस सिक्सटीन। तो ट्रायंगल ए ओ बी का हमने एरिया निकाल लिया है जो कि आ गया है two x plus sixteen centimetre square. तो गाइस यहाँ मैंने बाकी बचे दो ट्रायंगल का भी एरिया निकाल लिया है जो कि है area of triangle B O C and area of triangle A O C.
तो बी ओ सी इसमें क्या है, बेस बी सी, और यहाँ पे बेस क्या है 8 सेंटीमीटर प्लस 16 सेंटीमीटर, जो कि हमने यहाँ पे सी बी निकाला है 14 सेंटीमीटर। तो ये आ जाएगा one by two into base fourteen centimetre और हाइट जैसे कि मैंने आपको बताया रेडियस ऑफ द सर्कल है जो कि आ जाएगी 4 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी 28। और ऐसे ही ए ओ सी की वन बाई टू इंटू इसका बेस क्या है x plus six, x plus six centimetre जो कि है A C, multiply by height, height क्या है यहाँ पे रेडियस ऑफ द सर्कल जो कि है 4, तो ये इसकी वैल्यू आ जाएगी two x plus twelve centimetre square. तो गाइज ये तीनों के एरिया जो हमने निकाले हैं यहाँ पे, ये तीनों एरियाज अगर हम इन तीनों को ऐड कर देंगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, area of triangle A B C, यानी कि इसके इक्वल। तो यहाँ पे हम लिख देंगे area of triangle A O B plus area of triangle B O C plus area of triangle A O C is equal to किसके, area of triangle A B C के। तो गाइज इन तीनों का एरिया भी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ताकि इनको रब कर सकूँ। तो गाइज जैसा कि मैंने आपको बताया इन तीनों का ट्रायंगल का एरिया अगर हमें ऐड कर दें तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, area of triangle A B C. तो area of triangle A B C मैंने लिख दिया है यहाँ पे और इक्वल में क्या लिख दिया है two x plus six plus twenty eight plus two x plus twelve, जो कि इन तीनों ट्रायंगल के एरिया हैं। मैंने इन तीनों ट्रायंगल के एरिया यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। तो गाइज अगर हम यहाँ पे आर एच एस में ये जो सारी राइट हैंड साइड में चीज़ें हैं अगर इन सबको ऐड कर देते हैं तो ये आ जाता है fifty six plus four x और हमने इसको एज इट इज़ लिख दिया है और इससे अगले स्टेप में हमने इससे रूट हटा के यहाँ पे स्क्वायर कर दिया है। तो यहाँ पे fifty six plus four x का होल स्क्वायर इक्वल आ जाएगा x plus fourteen into x into eight into six. तो यहाँ पे अगर हम fifty six plus four x का होल स्क्वायर करते हैं तो ये आ जाता है sixteen x square plus three one three six plus four four eight x. और हमने एल एच एस को एज इट इज़ लिखा है यहाँ पे जो पिछले स्टेप में था। तो गाइज इससे ही अगले स्टेप में ये जो एल एच एस में ये सारी चीज़ें हैं a x plus fourteen into x into eight into six, हम इन सबको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये क्या आ जाता है forty eight x square plus six seven two x. और गाइज इससे अगले स्टेप में हमने क्या किया है, ये जो आर एच एस में ये सारी चीज़ें हैं जो राइट हैंड साइड में इक्वल के राइट में, यहाँ पे इन सबको हम लेफ्ट साइड में ले आए तो ये सारे पॉजिटिव में थे यानी प्लस के थे, तो ये सारे के सारे बन जाएंगे माइनस के, और इसमें से जब ये सारी चीज़ें माइनस होगी तो ये आ जाएगा thirty two x square plus two two four x minus three one three six. तो इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा यहाँ पे ज़ीरो। ये सारी चीज़ें अगर उधर चली जाएगी तो इधर क्या बच जाएगा ज़ीरो। और गाइज यहाँ पे जो थर्टी टू है एंड टू टू फोर है एंड थ्री वन थ्री सिक्स है, ये सारे के सारे क्या हैं थर्टी टू से डिविजिबल हैं। तो यहाँ पे थर्टी टू हम कर, ले लेते हैं कॉमन, तो यहाँ पे आ जाएगा x square plus seven x minus ninety eight is equal to zero. तो गाइज इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आगे हम देखते हैं यहाँ पे इस एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है वन, और यहाँ पे जो ये है 98, तो 98 इंटू वन क्या हो जाता है 98। तो हमने यहाँ पे क्या लिख दिया सेवन एक्स को हमने डिवाइड कर दिया टू में, Fourteen x minus seven x, तो ये बन जाता है seven x and fourteen into seven क्या आ जाता है नाइन्टी एट। तो गाइज यहाँ से हम इसको सिंपली सोल्व कर सकते हैं। यहाँ से हमने एक्स कॉमन ले लिया तो ये आ गया एक्स प्लस फोर्टीन एंड यहाँ पे हमने माइनस सेवन कॉमन ले लिया तो यहाँ आ गया है एक्स प्लस फोर्टीन और यहाँ पे इक्वल में क्या आ गया जीरो। तो x minus seven into x plus fourteen is equal to zero आ गया है। और गाइज यहाँ पे x की वैल्यू आ रही है सेवन और दूसरी x की वैल्यू आ रही है माइनस फोर्टीन। और गाइज यहाँ पे जो x है ये हमने क्या माना था, यहाँ पे हमने एक लाइन सेगमेंट की लेंथ मानी थी और लाइन सेगमेंट की लेंथ कभी भी नेगेटिव में नहीं हो सकती। तो यहाँ पे x की लेंथ आई है यहाँ पे माइनस फोर्टीन, तो इसका मतलब x minus fourteen के इक्वल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये एक लेंथ है, एक लाइन सेगमेंट की लेंथ है और ये हमेशा पॉजिटिव में हो सकती है। तो इसका मतलब x is equal to seven is the right answer. तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई है सेवन सेंटीमीटर। तो गाइज अगर x की वैल्यू आ गई है सेवन सेंटीमीटर तो हमें पूछा गया था A B and A C की लेंथ। तो यहाँ पे ए बी क्या था x plus eight and A C क्या था x plus six. तो गाइज यहाँ पर जो ए बी की लेंथ हमने निकाली थी शुरुआत में x plus eight, तो यहाँ पे x की वैल्यू हमने निकाल ली है सेवन सेंटीमीटर, तो इसका मतलब सेवन प्लस एट यानी कि फिफ्टीन सेंटीमीटर। और यहाँ पे ए सी की लेंथ दूसरी हमने ए सी की लेंथ आपको पूछी गई थी यहाँ पे, ये हमने निकाली थी x plus six centimetre, तो यहाँ पे आ गई है सेवन प्लस सिक्स सेंटीमीटर, इसका मतलब थर्टीन सेंटीमीटर। तो गाइज इन्हीं की आपको लेंथ पूछी गई थी इस क्वेश्चन में। So guys let's move on the last question of this exercise, question number thirteen. तो गाइस अब हम करने वाले हैं question number thirteen, the last question of this exercise and the last question of this chapter. तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप अपनी स्क्रीन के नीचे देख सकते हैं और आप इसको वीडियो पोस्ट करके भी पढ़ सकते हैं। तो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आपको प्रूव करना है कि अगर कोई भी क्वाड्रिलेटरल हो जो कि एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा हो, तो यहाँ पे मैंने एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ कर लिया है ए बी सी डी, जो कि एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है जिसका सेंटर है ओ। तो गाइज आप देख सकते हैं ये जो पूरा क्वाड्रिलेटरल है इसकी जो साइड्स हैं A B, B C, C D and A D, तो ये सारी की सारी साइड अपना एक एंगल सबस्टेंड कर रही है। कहाँ पे? सेंटर ऑफ द सर्कल पे। जैसे कि ए बी साइड है वो ए ओ बी ये वाला एंगल सबस्टेंड कर रही है सेंटर ऑफ द सर्कल पे। ऐसे ही जो बी सी है वो बी ओ सी ये वाला एंगल कर रही है, एंड ऐसे ही जो सी डी है ये वाला एंगल, एंड ऐसे ही ए डी ये वाला एंगल। तो इसमें हमें प्रूव करना है कि जो अपोजिट साइड्स हैं यानी कि A B and D C ये अपोजिट साइड हैं, तो ये जो एंगल सबस्टेंड कर रही हैं जो कि है A O B and C O D, इनका सम आए वन एटी। इनका सम क्या होगा 180 डिग्री, ये हमें प्रूव करना है। 180 डिग्री कैसे? क्योंकि आपको क्वेश्चन में सप्लीमेंट्री बोला गया है और सप्लीमेंट्री वही दो एंगल होते हैं जिन दोनों का सम क्या होता है 180 डिग्री। एंड ऐसे ही जो A D and B C opposite side है वो भी जो एंगल सबस्टेंड कर रही है जो कि है A O D and B O C, ये दोनों का सम भी क्या होगा 180 डिग्री, ये हमें प्रूव करना है। तो इनका सम 180 डिग्री एंड इनका सम 180 डिग्री, ये दोनों चीज़ें हमें इस क्वेश्चन में प्रूव करनी है। तो बस क्वेश्चन तो काफ़ी ज़्यादा ईजी है, पर हमें इसको सोल्व करने के लिए इसमें कुछ कंस्ट्रक्शंस करनी पड़ेगी। कंस्ट्रक्शंस ये होगी कि ये जो सर्कल है एंड ये क्वाड्रिलेटरल है, इन पे जो ये कॉमन पॉइंट्स हैं, जो कि है ये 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 ये, इन सबको हम नेम कर देंगे एंड उसको सेंटर से ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पे हम ये कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। तो गाइज ये चारों पॉइंट हमने ले लिए हैं पी क्यू आर एस। जो ए बी मीट कर रही है इस सर्कल पे वो है पी, एंड ऐसे ही बी सी है Q and C D meet कर रही है आर पे एंड ए डी एस पे। और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो चारों एंगल है ये 90 डिग्री आ गए हैं। 90 डिग्री कैसे आ गए हैं? ये राइट एंगल इसलिए आए हैं क्योंकि फॉर एग्जांपल अगर हम ए बी को देखें तो ए बी क्या है, इस सर्कल पे एक टेंजेंट है एंड कोई भी टेंजेंट सर्कल के रेडियस के परपेंडिकुलर होता है और कहाँ से परपेंडिकुलर होता है, through the point of contact. तो गाइज इसी तरह से ये एंगल भी राइट एंगल हो जाएगा, ये वाला भी, ये वाला भी एंड ये वाला भी। और गाइज यहाँ पे जो एंगल्स हैं इन सब के बीच में हमने उनको नेम कर दिया है one two three four five six seven and eight. यहाँ पे जो सेंटर है ये क्या है, ओ पॉइंट है। तो गाइज इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं जो ट्रायंगल ए ओ एस है एंड ए ओ पी है, ये दोनों ट्रायंगल को सबसे पहले हम देखते हैं। In triangle A O P and triangle A O S, इनमें आप देख सकते हैं ये जो ओ ए है, ये जो लाइन सेगमेंट है ये क्या है, इन दोनों ट्रायंगल में कॉमन है। और यहाँ पे जो O S and O P है ये दोनों क्या है, इक्वल है। कैसे इक्वल है, क्योंकि यहाँ पे ये दोनों क्या है, टेंजेंट ऑफ द सर्कल है। एंड यहाँ पे जो ए पी है ये भी इक्वल है ए एस के। कैसे इक्वल है, यहाँ पे जो हमने थ्योरम 10.2 देखी थी उसमें क्या था, अगर हम सर्कल के किसी भी एक्सटीरियर पॉइंट से जो टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, जो कि दो टेंजेंट ड्रॉ होते हैं, तो उन दोनों की लेंथ क्या होगी, इक्वल होगी। ये हमें किस थ्योरम से पता चलता है, थ्योरम 10.2। तो गाइज यहाँ पर मैंने लिख दिया है O A is equal to O A, O A is equal to A, क्योंकि ये कॉमन था तो इसका रीजन आ जाएगा कॉमन। एंड यहाँ पे आ गया है O P is equal to O S, यहाँ पे जो ओ पी है वो इक्वल है ओ एस के और इसका रीजन क्या आ जाएगा, radius of the same circle. And ऐसे ही A P is equal to A S, A P is equal to A S और इसका रीजन क्या आ जाएगा, थ्योरम 10.2। थ्योरम 10.2 को आप अपनी स्क्रीन के नीचे देख सकते हैं, आप वीडियो पॉज करके भी इसको पढ़ सकते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पे जो दोनों ट्रायंगल है इसकी हमने तीनों साइड क्या कर दी, इक्वल प्रूव कर दी। तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रेंट। तो गाइज यहाँ पर आ जाएगा triangle A O P is congruent to triangle A O S और यहाँ पे क्राइटेरिया क्या यूज करा हमने, साइड साइड साइड, यानी कि एस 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 क्राइटेरिया। तो गाइज अगर हमने ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट प्रूव कर दिए हैं तो यहाँ पे जो एंगल 1 एंड एंगल 8 है ये दोनों भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा angle 1 is equal to angle 8 और इसका रीजन क्या आ जाएगा, corresponding part of congruent triangle, यानी कि सीपीसीटी। तो गाइस जैसा कि हमने इन दोनों को कॉन्ग्रेंट प्रूव किया है, ये दोनों ट्रायंगल्स को, ऐसे ही हम इन दोनों को भी कॉन्ग्रेंट प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो OP and OQ है ये रेडियस ऑफ द सर्कल है and BP and BQ ये क्या हो जाएंगे, थ्योरम 10.2 से प्रूव हो जाएंगे equal, and OB is equal to OB common है ये, तो ये दोनों ट्रायंगल भी ऐसे ही कॉन्ग्रेंट हो जाएंगे एंड ये भी कॉन्ग्रेंट ऐसे ही हो जाएंगे। तो यहाँ पे angle 2 is equal to angle 3 हो जाएगा and angle 4 is equal to 5 and 6 is equal to 7। तो गाइज यहाँ पर हमने लिख दिया similarly angle 2 is equal to angle 3, angle 4 is equal to angle 5, angle 6 is equal to angle 7। और गाइज यहाँ पे सिमिलरली किस लिए लिखा है मैंने, क्योंकि जैसे कि हमने ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट प्रूव करे हैं इसी तरीके से हम इन दोनों को भी कॉन्ग्रेंट प्रूव कर सकते हैं एंड ऐसे ही इन दोनों को भी एंड ऐसे ही इन दोनों को भी। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं सिमिलरली angle two is equal to angle three, angle four is equal to angle five and angle six is equal to angle seven. तो गाइज अगर आप देखें यहाँ पे जो एंगल 1 2 3 4 5 6 7 8, अगर हम इन सबको ऐड कर देते हैं तो ये क्या बन जाएगा, एक होल एंगल बन जाएगा। और होल एंगल कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्री का। तो गाइज मैंने यहाँ पे इन सब एंगल को प्लस कर दिया है और ये किसके इक्वल आ जाएगा, 360 डिग्री के। तो यहाँ पे इन सब एंगल का सम इक्वल आ जाएगा 360 डिग्री के। और गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कुछ एंगल को एक साथ लिख दिया है। मैंने एंगल 1 एंड एंगल 8 को एक साथ लिख दिया है and angle 2 3 and 4 5 and 6 7 को एक साथ लिख दिया है। तो गाइज मैंने ये यहाँ पे क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे हमने 1 इक्वल प्रूव किया था एंगल 8 के एंड ऐसे ही यहाँ पे 2 इक्वल प्रूव किया था 3 के, यहाँ पे हमने ये किया है एंड यहाँ पे एंगल 4 इक्वल है 5 के एंड 6 इक्वल है 7 के। तो यहाँ पे जो एंगल 8 है वो किसके इक्वल है, एंगल 1 के। तो यहाँ पे हम एंगल 8 की जगह क्या लिख सकते हैं, एंगल 1। एंड ऐसे ही जो एंगल 3 है वो किसके इक्वल है, एंगल 2 के। तो हम इसके 3 की जगह क्या लिख सकते हैं, एंगल 2। एंड गाइज ऐसे ही जो एंगल 4 है वो इक्वल है एंगल 5 के, तो यहाँ पे एंगल 4 की जगह आ जाएगा एंगल 5। एंड ऐसे ही एंगल 7 इक्वल है एंगल 6 के, तो यहाँ पे आ जाएगा एंगल 6। तो गाइज यहाँ पर एंगल 1 प्लस एंगल 1 क्या आ जाएगा, 2 मल्टीप्लाई बाय एंगल 1। एंड ऐसे ही जो एंगल 2 प्लस एंगल 2 क्या आ जाएगा, 2 मल्टीप्लाई बाय एंगल 2। एंड ऐसे ही एंगल 5 प्लस एंगल 5 आ जाएगा 2 इंटू एंगल 5। एंड ऐसे ही एंगल 6 प्लस एंगल 6 आ जाएगा 2 इंटू एंगल 6। तो यहाँ पे आ गया है इक्वल में 360 डिग्री। तो गाइज यहाँ पर अगर 2 कॉमन ले लेंगे हम तो यहाँ पे आ जाएगा 2 multiply by angle 1 plus angle 2 plus angle 5 plus angle 6 is equal to 360 degree. और गाइज इस 2 को अगर हम राइट साइड में ले जाएंगे तो ये बन जाएगा डिवाइड का और 360 डिवाइडेड बाय 2 हो जाता है 180 डिग्री। तो यहाँ पे angle 1 plus angle 2 plus angle 5 plus angle 6 के आ जाएगा 180 डिग्री। तो गाइज यहाँ पे मैंने एंगल 1 एंड एंगल 2 को एक ब्रैकेट में लिखा है एंड यहाँ पे एंगल 5 एंड एंगल 6 को एक ब्रैकेट में लिखा है। ये हमने क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे जो एंगल 1 प्लस एंगल 2 है ये क्या है, एंगल ए ओ बी, एंड ऐसे ही जो एंगल सी ओ डी है वो क्या है, 5 प्लस 6। तो गाइज मैंने यहाँ पे एंगल 1 प्लस एंगल 2 की जगह लिख दिया है एंगल ए ओ बी एंड ऐसे ही एंगल 5 प्लस एंगल 6 की जगह लिख दिया है एंगल सी ओ डी। तो गाइज यहाँ पर हमने प्रूव कर दिया है कि ये जो क्वाड्रिलेटरल है ए बी सी डी जो कि एक सर्कल को सर्कमस्क्राइब कर रहा है, ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसकी जो अपोजिट साइड है यानी कि A B and C D वो जो सबस्टेंड कर रही है angle at the centre of the circle यानी कि A O B plus C O D, उन दोनों का सम क्या कर दिया हमने, इक्वल प्रूव कर दिया 180 डिग्री के, यानी कि ये दोनों एंगल क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल। तो यहाँ पे हमने प्रूव कर दिया है कि opposite side of a quadrilateral circumscribing a circle subtend supplementary angle at the centre. And guys ऐसे ही हम angle A O D and angle B O C इन दोनों को भी क्या कर सकते हैं, सप्लीमेंट्री प्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, similarly it can be prove that angle A O D plus angle B O C is equal to 180 degree.
यहाँ पे हमने सिमिलरली क्यों लिखा, क्योंकि जैसे कि हमने इन दोनों एंगल को सप्लीमेंट्री प्रूव किया है, ये दोनों भी एंगल वैसे ही सप्लीमेंट्री प्रूव हो जाएंगे। तो गाइज ये क्वेश्चन भी बड़ी आसानी से हमने सॉल्व कर दिया है। अगर आपके इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट है या फिर आपके कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट्स में पूछना बिल्कुल मत भूलना, मैं आपके सारे कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। सो गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलना और मेरे चैनल Ready study boards को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना। सो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.